मुकतार अंसारी की मौत के बाद बांदा जेल में कैदियों में हडकम पर क्यों मचा हुआ है? क्यों बांदा जेल की कैदी खाना खाने से डर रही है? क्यों वो रोटी को सिर्फ टमाटर में नमक लगा कर खा रही है? ये इस वक्त सबसे बड़ा सवाल है आपको बताएं कि कैदी एक दूसरे से बात नहीं कर रही है जादा हस नहीं रही है बोल नहीं रही है यहां तक कि वहाँ पर जेल की सुरक्षा तो बढ़ा दी गई है पुलिस सुभा और शाम दोनों समय फ्लाग मार्च कर रही है मुक्तार अंसारी गांग्स्टर जिसकी मौत होती है और हार अटाइक उसको आता है हिरदय गती उसकी रुख जाती है जिस वजह से उसकी मौत होती है लेकिन मुक्तार अंसारी के परिवार ने आरोप लगाया कि उसको धीमा जहर दिया गया मुक्तार को जेल में जहर दिया गया धीरे धीरे उसकी तब्यत बिगरती चले गए और आखिरकार उसकी मौत हो गए ये परिवार वालों ने सवाल खड़े की और हमने देखा कि जब मुक्तार अंसारी की मौत होती है उसके बाद जेल अधिक्षक को जान से माने की धंकी मिलती है 15 सेकेंड का वो ओडियो भी वाइरल होता है और शुरुवाती चांच में ये बात सामने आती है कि वो कॉल उत्रा खंड से आया था अब आप ये समझें कि सुरक्षा तो वहाँ पर पुखता है मुक्तार अंसारी की जो परिवार की लोग है वो धीमा जहर दिये जाने की बात तो कर रहे थे लेकिन पुलिस द्वारा इस बात का खंडन किया गया जो अस्पताल प्रशासन है मेडिकल रिपोर्ट भी जारी की गई क्योंकि आपको बताएं कि मुक्तार अंसारी जो की गांग्स्टर था फिर नेता बना और वो धाई साल से बांदा जेल में बन था इससे पहले वो पंजाब की रोपर जेल में था जहां पर फिर भी वो अपनी गतिवीधियों को अंजाम देता था लेकिन जब से वो बा लेकिन अब आप यह समझें कि बांदा जेल में जब से आया मुक्तार अंसारी उसकी तबियत धीरे-धीरे खराब होती चली गई इससे पहले भी हमने देखा कि जब उसकी मौत होती है उससे कुछ दिन पहले वो डॉक्टर को दिखाता है उसकी तबियत खराब होती है और व कि उसको हेल्थ इशूस पहले से थे उसको हेल्थ इशूस धाई साल पहले भी थे जब वो पंजाब की रोपड जेल में बन था सिर्फ उत्तरप्रदेश की बांदा जेल में ही नहीं लेकिन अब सवाल यह खड़ा होता है कि जो कैदी बांदा जेल में इस वक्त हैं वो डरे जहर दिया जा रहा है, हाले कि अस्पताल प्रशासन की तरफ से या फिर हम जेल प्रशासन की बात करें, इस बात का खंडन किया गया है, क्योंकि जब भी ऐसी आवाज उठाई जाती है, वकाईदा जो सांपल्स होते हैं, बोल ये जाते हैं, नमूनों की जांच होती है, और मौत हाट अटेक से हुई है, ये पोस्ट मॉटन रिपोर्ट में भी साफ हो चुका है, फिर भी उसके परिवार वाले सवाल उठा रही हैं, और इस बात को लेगर के बांदा जेल के कैदी डरे होए हैं, अब कितने दिनों तक वो एक दूसरे से बात नहीं करते हैं, कितने द झाल झाल